Welcome friend, Yukti IAS पर आप सभी लोगों का स्वागत है। आज 16 मार्च है तो दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण न्यूज़ पेपर में PT, Mains और इंटरव्यू और इन कौन कौन से न्यूज़ को कवर किया गया है जो आप लोग के लिए उपयोगी है, उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। आगे बढ़ने से पहले आप युक्ति यूट्यूब चैनल को आप ज़रूर शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि <clears throat> सभी नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंचे और कमेंट सेक्शन में महत्वपूर्ण सुझाव के साथ साथ PT फैक्ट जो प्रश्न पूछे जाते हैं उसका उत्तर देने का प्रयास कीजिएगा। हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, yukti ias ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया रहता है, या तो गूगल प्ले स्टोर पर जाकर yukti ias टाइप कीजिएगा या एप्पल स्टोर पर भी आप लोग टाइप करके आप yukti ias का ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। yukti ias पर बहुत से कोर्सेज लॉन्च किया हुआ है जो बहुत ही लो प्राइस पर है, तो इसका आप लोग लाभ ले सकते हैं। चलिए अब हम आगे बढ़ेंगे। यूपीएससी जीएस पेपर टू चुनाव आयोग प्रक्रिया और न्यायिक निर्णय से संबंधित आपको यह टॉपिक आज जो कवर करेगा, न्यूज़ जो आया है, तो ध्यान रखिएगा, पार्टी में असंतोष बहुमत परीक्षण के लिए कहने का पर्याप्त आधार नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा यह बात मानी गई है, बोली गई है, टिप्पणी की गई है। तो ध्यान रखिएगा, महाराष्ट्र का मामला चल रहा है, राज्यपाल और उसके पेश सॉलिसिटर जनरल जो तुषार कुमार है उनके द्वारा, तुषार मेहता के द्वारा जो बातें की जा रही है, ध्यान रखिएगा। इस पर न्यूज़ पहले मैंने 9 दिसंबर आपको 2022 के सेगमेंट में ले चुका हूं, जिसमें शिंदे गुट और उद्धव गुट के संदर्भ में चर्चा की गई थी और राजनीतिक पार्टियों को कैसे राजनीतिक चिन्ह दिए जाते हैं, उस पर क्या अधिकार है, अधिकार राजनीतिक पार्टियों को होता है, कौन से कैटेगरी के संदर्भ में राजनीतिक राजनीतिक जो पार्टियां उसको कैसे मान्यता दी जाती है, सभी पर चर्चा की गई है, जो आपको राजनीतिक पार्टियों से संबंधित चीज़ों को कवर करता है। तो आप क्या करना है, आपको 9 दिसंबर का जो पैकेज खरीदे हुए हैं वो क्या कीजिएगा, पीडीएफ केवल नौ नौ दिसंबर का पीडीएफ है, एक बार अपडेट कर लीजिएगा, देख लीजिएगा एक नज़र से। और जो लोग पैकेज नहीं खरीदे वो क्या करना है, यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में जाना है, yukti ias के यूट्यूब चैनल प्लेलिस्ट में, और जाकर वहाँ से न्यूज़ को कवर करना है। अब हम यहाँ की आज के न्यूज़ के संदर्भ में बात करें तो देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने कुछ बातों को है ना, टिप्पणी को, कुछ बातों को प्रसंगत किया है, जिसको है ना तुषार मेहता जो सॉलिसिटर जनरल है उनके द्वारा कुछ बातें की गई है। और सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला है कि सुप्रीम कोर्ट, माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा राज्यपाल द्वारा उद्धव से बहुमत साबित करने के लिए कहने का आधार पूछा है और कोर्ट से कहा है कि राज्यपाल के सामने ऐसा क्या था जिसके जिस जिससे उन्हें लगा कि सरकार बहुमत खो चुकी है। तो अर्थात कि विवेकीय शक्ति के संदर्भ में बातें की जा रही है। ऐसा कौन सा विवेकीय शक्ति आपको लगा जिस आधार पर ये आप तय कर पाए कि आपने कि जो सम, समक्ष पार्टी है उसने जो सत्ता दल पर जो सत्ता में भी काबिज पार्टी है उन्होंने अपना बहुमत खो दिया है। उसके लिए देखिए ध्यान रखिएगा, तो सवाल टिप्पणी में यह भी कहा कि राजनीतिक दल में असंतोष बहुमत साबित करने के लिए कहने का पर्याप्त आधार नहीं हो, हो सकता है। आधार कि मान लीजिए कोई पार्टी ऐसी है जिसमें कुछ एक ऐसा वर्ग है जिसमें असंतोष किसी बात को लेकर हो जाता है, पार्टियां में मतभेद होते हैं ना, तो असंतोष हो जाता है और वो पार्टी के कुछ लोग आके राज्यपाल से ये बोलते हैं, कुछ आधार देते हैं कि हम उसके साथ सपोर्ट नहीं करना चाहते, नहीं रहना चाहते हैं। तो क्या आपने इस आधार पर बहुमत साबित करने के लिए बोल रहे हैं या कुछ और आधार भी रहा था आपका? तो हम केवल असंतोष के आधार पर हमने क्या कहेंगे कि बहुमत साबित करने के लिए नहीं कहा जा सकता। तो इस पर कहने पर्याप्त नहीं होगा। तो जो राज्यपाल की ओर से सॉलिसिटर जनरल जो है तुषार मेहता का, का कहना था क्या कि राज्यपाल क्या करेगा, राज्यपाल द्वारा मुख्यमंत्री को बहुमत साबित करने का करने का पर्याप्त आधार और सामग्री थी, उसके आधार पर निर्णय लिया गया है। तो बातें यहाँ है कि देखिए, उसके बाद यहाँ पर शिवसेना के जो बागी गुट थे, चौंतीस गुट थे, राज्यपाल को पत्र दे, दे, पत्र को देखा जाए, जो भेजा गया है पत्र, उसको देखा जाए तो उनमें सरकार से समर्थन वापस लेने की बात नहीं कही थी कि मैं सरकार से ना अपना जो चौंतीस विधायक अलग हो रहे हैं हम उससे समर्थन वापस ले रहे हैं, ये बात ना कही गई नहीं की, बल्कि उसने उस पार्टी का है ना बहुमत दल का नेता किसे चुनने की बात की है, शिंदे ने की है। तो यह तभी तय हो सकता है ना, जो संवैधानिक व्याख्याओं में यह तभी तय हो सकता है कि जब जो तत्कालिक जो वर्तमान में जो काम कर रहा है पार्टी का मुखिया, वो इस्तीफा दे दे या राज्यपाल उसे राज्यपाल उसे बर्खास्त कर दे, तो जाके दूसरी पार्टी का बहुमत का नेता चुना जा सकता है। यही प्रावधान है ना। पर क्या हुआ कि असंतोष के कारण यह असंतोष हुआ पार्टी चौंतीस विधायकों को, और उसने क्या किया कि अब हम इस दल का नेता किसे चुनना बनाना चाहते हैं, शिंदे जी को। तो ये बातें की गई थी। तो उनका उनका बात यहाँ मानना था कि तो कहना है कि वे शिवसेना ही है, वे शिवसेना ही है, बस मेरा जो चौंतीस विधायक जो लोग हैं इनका नेता कौन होगा, शिंदे होगा। अब बाकी के जो नेता है उनका नेता कौन अभी भी चल रहा है, तो उद्धव जी चल रहे हैं। तो ये बातें शिव आपको राज्यपाल को कही गई थी लेटर में। तो ऐसे में राज्यपाल उन्हें शिवसेना का ही मानना चाहिए ना था। अगर शिवसेना शिवसेना के हैं तो पत्र पार्टी के अंदर अंदर असंतोष का सामना कर रहा है ना कि ये पार्टी क्या है, विवाद हुआ है किसी मुद्दे को, डिस्प्यूट हुआ है जिसका समाधान आप राज्यपाल पर ढूंढना चाहते हैं, तो आप क्या कहेंगे, अवसर किनको देंगे। इसके लिए राज्यपाल को ऐसा लगा कि राज्यपाल सरकार बहुमत खो दिया है। ये बातें बात की गई कि राज्यपाल ने किस आधार पर बहुमत साबित करने को कहा, तो पीठ सत्ताधारी दल के विधायक के बीच मतभेद के आधार को क्या कहता है, विश्वास साबित करने के लिए कहना निर्वाचित सरकार के तो गिराने जैसा है। अर्थात मान लीजिए कोई मतभेद किसी मुद्दे को हो जाए तो क्या बार बार यही आधार बनाकर निर्वाचित जो सरकार उसको गिराई जा सकती है, प्रक्रिया अपनाई जाएगी, तो ये अमूमन हर जगह आपको देखने को मिल जाएगा।
जब तक व्हिप जारी नहीं करेगा सचेतक पार्टी का, तब तक तो चीज़ें कंट्रोल नहीं रहेगा। तो अब हर चीज़ों में व्हिप जारी किया जाए तो यहाँ पर यह स्थिति बहुत ही लोकतांत्रिक रूप से खतरनाक स्थिति को जन्म देती है। यह बात न्यायालय के द्वारा कही गई, माननीय न्यायालय के द्वारा। अब उसके बीच मेहता जो है, तुषार मेहता, उनके द्वारा जिज्ञासाओं का जवाब दिया गया और क्या बोला गया, जो बागी विधायक विधायकों और अन्य समेत कुल इकतालीस विधायकों द्वारा राज्यपाल को भेजे पत्र की और याद दिलाते हैं, उनके द्वारा बोला, उनमें लिखा गया कि वे लोग सरकार का हिस्सा नहीं बन कर रहना चाहते, उनका समर्थन करने के लिए दबाव डाला जा रहा है, यानी अर्थात पार्टी व्हिप जारी कर दी होगी, समर्थन आप जारी करना। तो ऐसे में इस पत्र का क्या मतलब निकलता है, तो तुषार मेहता के अनुसार इस पत्र का मतलब यह निकाला जाता है कि राज्यपाल इस सारी परिस्थितियों के बारे में खबरें आ रही थी और उसके बाद राज्यपाल क्या करते हैं कि समक्ष पर्याप्त सामग्री थी जिसके आधार पर उन्होंने कार्रवाई जो की, जिसके बाद शिंदे गुट को अवसर दिया गया, वो पार्टी बना लेते हैं, उसके बाद वो सत्ता पर आ जाते हैं, मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री दोनों बन जाते हैं, शिंदे और फडणवीस। तो ध्यान रखिएगा, राज्यपाल इस स्थिति में मुख्य दर्शक नहीं बन सकता। अगर ऐसी स्थिति कायम होगी, यह तुषार मेहता बोल रहे हैं, तो अगर राज्यपाल को ऐसा लगता है तो सरकार के पास बहुमत नहीं है तो वो सरकार को बहुमत साबित करने के लिए कह सकता है। यह राज्यपाल की ओर से क्या कहते हैं, तुषार मेहता का बयान है। और सुप्रीम कोर्ट क्या बोल रहा है कि हम ऐसी अनुमति नहीं दे सकते। तो यहाँ पर आप यह समझिएगा, दोनों स्थितियां हैं ना, दोनों स्थितियां संवैधानिक व्याख्याओं की ओर लेकर जा रहा है। तो जो बातें हैं ना, आने वाले समय में राज्यपाल के विवेकीय शक्ति को है ना आधार देगा कि राज्यपाल इस प्रकार के मामलों में किस प्रकार के विवेकीय शक्तियों का प्रयोग कर सकता है। तो वेट एंड वॉच करेंगे हम लोग, तो समय आने दीजिए, विवेकीय शक्तियों की व्याख्या कैसे करती है माननीय सुप्रीम कोर्ट, तो वेट करेंगे। उससे पहले आप 9 दिसंबर का वीडियो सारा जाके देख लीजिएगा, चीज़ें कवर हो जाएंगी। अब नौकरी के बदले जमीन घोटाले में लालू राबड़ी जी को मिसा जमानत मिला है, तो यह मामला क्या है ये पहले आप लोग देख लीजिए। लगातार ये चर्चा में बिहार के इंटरव्यू जो सिक्सटी ये सिक्सटी सेवन का, सॉरी सिक्सटी सेवन का जो इंटरव्यू होगा, मेंस का रिजल्ट आएगा, उसका इंटरव्यू होगा, तो ये सब मामले आप लोग याद रखिएगा, क्योंकि दो या बिहार से संदर्भित है तो आपको यहाँ प्रश्न पूछा जा सकता है, ये मामला क्या है, इस पर आपकी राय क्या है, ये संबंधित पक्ष आपसे पूछा जा सकता है। तो इस मामले में ध्यान रखिएगा कि 2004-9 के दौरान जब रेल मंत्री थे आपको लालू प्रसाद यादव, उन्होंने जबलपुर, कोलकाता, जयपुर और हाजीपुर स्थित रेलवे के विभिन्न क्षेत्रों ग्रुप डी पदों के बिहार के लोग नौकरी लगवाने के बदले आवेदन भूखंड दिए थे। तो ये सब चीज़ें ध्यान रखनी। नेक्स्ट हम चर्चा करेंगे भारतीय किसानों के श्री अन्न को मिल सकता है विदेशी बाजार। तो ध्यान रखिएगा अभी वर्ष चल रहा है 2023 का क्या अंतर्राष्ट्रीय, ये क्या हो गया।
चलिए, अंतर्राष्ट्रीय क्या चल रहा है, अंतर्राष्ट्रीय वर्ष चल रहा है, मिलेट्स वर्ष चल रहा है। तो इसमें देखिए मैंने पिछले भी न्यूज़ में आप लोग कवर किया था, लास्ट, लास्ट मंथ में आपको न्यूज़ कवर किया गया। फिर जब मिलेट्स वर्ष घोषित किया गया था जिस माह में, उस समय भी इसकी चर्चा की गई है। तो आप लोग को प्रीवियस वीडियो देख लेना है और जाके आपको वीडियो को कवर कर लेना है। और ध्यान रखिएगा, इस यह इसलिए इम्पोर्टेंट है ना, हम लोग क्या शिफ्ट हो रहे हैं मोटे अनाज की ओर अपने खाद्य सामग्रियों में शामिल करने के लिए, तो ये बातें चल रही है। इसके लिए देखिए उत्तर प्रदेश, सॉरी मध्य प्रदेश, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, तमिलनाडु, असम, महाराष्ट्र और राजस्थान जैसे राज्यों में हम लोग क्या कर सकते हैं, हब बना सकते हैं मिलेट्स के लिए। तो ध्यान रखिए मोटो अनाज, मोटे अनाज से संबंधित इस बार इंपॉर्टेंट आपको टॉपिक रहेगा। यहाँ से प्रश्न आपको PT में, मेंस में पूछे जा सकते हैं, इंटरव्यू में भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो थोड़ा सा कवर करना अच्छे तरीके से। और इसके लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, उत्पादन कर रहे हैं, ब्रांडिंग कर रहे हैं, ये सब चर्चा हो रही है ना। उत्पादन है, खपत और निर्यात की संभावना तलाशने सरकारी तंत्र लगी हुई है, तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे, नेक्स्ट बात करेंगे, आज न्यूज़ हम लोग फटाफट देखेंगे, बहुत जल्द लेट हो जाता है इसीलिए। देखिए मनरेगा के लिए धन कम धन आवंटन संसदीय समिति ने जताई चिंता है। तो ग्रामीण विकास पर बनी अस्थायी समिति जो है, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए कि तदर्थ समिति और अस्थायी समिति में अंतर क्या होता है, इसकी स्थापना कब कब की जाती है, कब कब की जाती है, सभी पर चर्चा मैंने क्लास में किया हूँ, तो ध्यान रखिएगा। तदर्थ समिति क्या होती है, अस्थायी समिति क्या होती है, और अस्थायी समिति कौन कौन सी अस्थायी समिति होती है महत्वपूर्ण, तो उसके भी आप लोग चर्चा कीजिएगा, आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख कर बताइएगा। चलिए, तो संसदीय समिति ने बुधवार को राज्यसभा में पेश रिपोर्ट में कहा कि 2022-23 का जो संशोधित अनुमान की तुलना में 23-24 की जो के लिए मनरेगा का जो बजट आवंटनों में उनतीस हज़ार चार सौ रुपये की कमी कमी कहीं चिंता का विषय बनाता है। साथ ही साथ राष्ट्र जो मनरेगा है, ध्यान रखिएगा, तो इससे कुछ प्रश्न का उत्तर आपको देना है। मनरेगा का पूर्ववर्ती नाम क्या था, इसकी स्थापना कब की गई थी, साथ ही साथ मनरेगा घोषणा कब, मनरेगा कब बना यह, और वर्तम, वर्तमान में आपको तीन वर्ष का बजटीय आवंटन क्या है ये याद रखना है, ठीक ना। चलिए, मनरेगा में डीएम के अधिकार क्या है ये भी आप लोग को कवर करना है। चलिए नेक्स्ट हम बात करेंगे, ऐसे वंचित आबादी के लिए काम करने का अधिकार प्रदान करता है। तो जो काम करने की इच्छुक है तो उसको कैसे वित्तीय आवंटन कम रहेगा तो कैसे काम किया दिया जाएगा वित्त से संबंधित, तो यहाँ बात की दी गई है, चिंता व्यक्त की गई है, तो ध्यान रखिएगा। तो मंत्रालय ने इस पर जवाब किया, कहा, क्या कहा है कि योजना मांग पर आधारित है। जवाब में कहा कि योजना मांग पर आधारित है, जब जरूरत पड़ती है तो धन आवंटन को बढ़ा दिया जाता है, नहीं तो हम अप्रोक्स लेकर चलते हैं औसत के तौर पर। ध्यान रखिएगा, कोरोना आपको महामारी, यूक्रेन युद्ध, मुद्रास्फीति के कारण, असमान परिस्थितियों के कारण पिछले दो तीन वर्षों में योजना के धन आवंटन में वृद्धि नहीं हुई है। वर्ष 2020-21 में मनरेगा के मूल्य में इकसठ हजार करोड़ रुपये आवंटन किए गए थे। चूंकि यह मांग आधारित योजना है तो जब जरूरत पड़ी तो इसका बजट बढ़ाकर एक लाख दस हजार करोड़ तक कर दिया, अर्थात चालीस हजार देख रहे हैं आसपास की बढ़ोतरी हुई थी। तो याद रखिएगा यह मांग आधारित योजना है, जैसा डिमांड होगा वैसा सप्लाई किया जाएगा, ध्यान रखिएगा। तो जैसे डिमांड बढ़ेगा अर्थात काम के लिए लोग डिमांड करेंगे, वैसे ही वित्त के साथ इसको प्रबंधन किया जाएगा। ये इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अब यह बजटीय आवंटन से इसका आधार हम लोग नहीं ले सकते, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर इसे ध्यान में रखना है। कभी भी आपको मनरेगा संबंधित टॉपिक में प्रश्न पूछा जाए क्यों बजटीय आवंटन कम हो रहा लगता है, तो सरकार इसको क्या किस रूप से देख रही है, इसको आपको डिमांड आधारित योजना देखती है। अब बेमौसम बारिश से 725 सड़क परियोजनाएं पिछड़ी है। गडकरी जी ने आपको राज्यसभा में एक बैठक में राज्यसभा के एक जवाब प्रतिवाद में बोल रहे थे, तो ध्यान रखिएगा राज्यसभा में लिखित उत्तर में इनके द्वारा बोला गया है कि बिल्ड ऑपरेटर एंड ट्रांसपोर्ट, जिसे बोल्ट हम लोग बी ओ टी बोल्ट भी कहते हैं, जिसमें बिल्ड करना है, ऑपरेट करना और ट्रांसफर कर देना है। तीन टर्मोलॉजी है, अर्थात कंपनियां जो निजी कंपनी पीपी मोड पर होगी, किसी परियोजना को क्या करेगी, पहले निर्माण करेगी, उसके ऑपरेट करेगी, जब उसका पैसा निकल जाएगा, उस परियोजना का जितना लागत है वो निकल जाएगा, उसके बाद सरकार को ट्रांसफर कर देगी। इस आधार पर जो परियोजना दिया गया है उसमें ध्यान रखिएगा सभी विलंबित परियोजनाओं का अतिरिक्त लागत का प्रभाव प्राधिकरण पर नहीं पड़ता, अर्थात हमारे जो रेल प्राधिकरण रोड रेट से संबंधित प्राधिकरण उस पर नहीं पड़ेगा। उसके लिए प्राधिकरण परियोजना को देरी होने से तो अनुबंध के शर्तों के अनुसार मूल्य में वृद्धि जितनी होगी उसका भुगतान कौन करेगा, ठेका लेने वाली कंपनी करेगी। मान लीजिए यह कोई योजना अभी दो हज़ार तेईस में पूरी करनी है, यह योजना थी दो हज़ार आपको बीस की, बीस की योजना थी, तेईस में पूर्ति करनी है, पर किसी कारणवश ये 2024 तक चल जाती है, तो जो अतिरिक्त खर्च होगा ना वो क्या करेगा, आपको वो कंपनी पे करेगी, न कि प्राधिकरण, जो रोडवेज पर प्राधिकरण है वो नहीं करेगी। तो यहाँ आपको ध्यान रखना, हम लोग इसमें बेनिफिट में रहते, इसलिए किसी चिंता का विषय की बात नहीं है, राज्यसभा में बात की गई है, ध्यान रखिएगा। इसके बाद ग्रीन हाईवे पॉलिसी के तहत 2016 से 23 तक लगभग चौंतीस पॉइंट टू सेवन लाख पेड़ लगाए गए, ये बात की गई है यहाँ पर। तो ग्रीन हाईवे पॉलिसी भी आपको याद रखना है, ये सब चीज़ें ध्यान में रखनी। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे। देखिए कल उत्तराखंड का मामला में था, तो जो आपको विधानसभा अध्यक्ष ऋतु खंडगी उनके उन्होंने बोला है कि ऋतु खंडगी भूषण द्वारा कि वो अपने फैसले पर अडिग है और जो किया गया है कांग्रेस के द्वारा आपको समक्ष पीठ के समक्ष आचरण जो किया गया है, दस्तावेजों को फाड़ा गया है या पीठ के उछाली गई है, तो देखते हुए फैसला उचित है और इस पर कोई कोई भी बैक बैकफुट पर आने के लिए तैयार नहीं है। और कहने का अर्थ यही है, निर्णय नियम जो सभी के लिए समान है उसका पालन करना होगा। तो संसदीय जो कार्य मंत्री है प्रेमचंद अग्रवाल द्वारा निलंबन की कार्रवाई वापस लेने के प्रस्ताव को अस्वीकार करते हुए बातें बोली गई है। तो मैंने कल भी आपको बोला था, इनका विवेकीय शक्तियाँ विवेकीय शक्तियाँ है या कार्य कार्य संसदीय शक्तियाँ हैं कि वो तत्काल निर्णय ले सकती है कि हमको किस प्रकार से नियम संचालन करवाना है हमारे सदन में अर्थात विधानसभा में। तो उसके लिए सॉवरेंट है वो, और उसे प्रश्नगत नहीं किया जा सकता, ना न्यायालय में, ना कोई व्यक्ति, ना कोई इस पर चर्चा परिचर्चा सदन में की जा सकती। कल ही मैंने आप लोग को चर्चा किया, तो सारे अधिकार को याद कर लीजिएगा, रिपीट कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे। अब न्यूज़ फटाफट ऐसे ही कवर किया जाएगा जैसे ही आप लोगों को चीज़ें समझ में आ जाए। देखिए, श्री कृष्ण जन्मभूमि शाही ईदगाह विवाद शीघ्र समाधान जरूरी है। तो जो लेट हो रहा है वादी प्रतिवादी के द्वारा, तो ध्यान रखिएगा उस पर चिंता व्यक्त किया किया गया है और जो भी वा मामला है उसको जल्द से जल्द निपटारे की बात की गई है। तो श्री कृष्ण जन्मभूमि और शाही ईदगाह विवाद जो है आपको इलाहाबाद हाई कोर्ट में पेंडिंग है, तो ध्यान रखिएगा जब तक इस पर निर्णय नहीं आ जाता इस पर कुछ बातें विचार अपने तरफ से करना उचित नहीं होगा, शोभनीय नहीं होगा। तो ध्यान रखिएगा, हम लोग वेट करेंगे इनके सभी पहलू को देखने के लिए। जिस दिन फैसला आएगा उस पर हम लोग विस्तृत तरीके से चर्चा करेंगे। जैसे अयोध्या पर आया था तो चर्चा किया गया था ना आपको रवि सर के द्वारा, वैसे ही यहाँ पे किया जाएगा। और जल्द ही हम लोग रवि सर के चैनल पर ही आपको वीडियो अवेलेबल करवाएंगे, इसी मेरे द्वारा ही कराया जाएगा जल्द से जल्द। तो उस पर भी काम प्रोसेस चल रहा है, तो जल्दी हम लोग उसको वो भी चैनल रन हो जाएगा, क्योंकि सर व्यस्तता के कारण नहीं ले पा रहे हैं, जिससे जो लोग वहाँ सब्सक्राइबर हैं वो थोड़ा चिंता व्यक्त कर रहे हैं। तो मैं ही अपने इसी वीडियो को वहाँ अपलोड कर दूंगा, तो दोनों जो स्टूडेंट हैं उसका लाभ ले सकते हैं। तो जल्द ही आप लोग वो भी आप लोग को देखने को मिलेगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे। <clears throat> देखिए, सेना के द्वारा एक नया बहुत अच्छा कदम उठाया गया है कि जो सेना के द्वारा जो सामान बनाया जाता है सैनिकों के द्वारा, उसे ना ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर अब बाजार के लिए उपलब्ध कराया गया। देखिए, देशभक्ति से जुड़ने का एक मौका मिलेगा लोगों को, देश के सामानों से जुड़ने का मौका मिलेगा। क्योंकि होता क्या है ना कि अब यह जो सिस्टम है ना अन्य देशों में भी लागू है कि सेना के सामानों को, सेना का टी शर्ट, बैग या तो जो भी वस्तु है, जैसे बैक पैक है, एंटी शील्ड शू है, ट्रॉली बैग है, जैकेट्स है, कंबल आदि घरेलू बाजारों में उपलब्ध कराया जाता है। तो भारत में भी यह किया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, जो इसका ट्रम्प कम्पैक्ट लिमिटेड जो है पहली बार घरेलू बाजार का आयुध, जो आयुध फैक्ट्री का निगमीकरण के बाद जो किया गया है ट्रम्प आपको कम्पैक्ट लिमिटेड, उसके द्वारा यह उपलब्ध कराया जाएगा। किस नाम से उपलब्ध कराया जाएगा? तो ट्रूप्स ब्रांड के नाम से, याद रखिएगा। तो ट्रूप्स ब्रांड। तो आप लोग क्या करना है, देसी वस्तुओं को खरीदने का प्रयास करना है। और देखिए, सेना से अगर जुड़ के रहिएगा तो देखिए बहुत सी चीज़ें होता है, इससे ना अपनी सेनाओं को मजबूती मिलेगी, साथ ही साथ क्या मिलेगा कि हम है ना देश के संदर्भ में है ना देश की देश की भावनाओं को ना थोड़ा सा बेहतर तरीके से समझ, ऐसे ही ऑटोमेटिक कोई चीज़ हम सेना का अपने पास रखते हैं ना तो फीलिंग उसका अलग होता है। तो थोड़ा सा क्या करना, प्रमोट कर देना। जो भी लोग हैं अगर कहीं इस इस महीने में कुछ सामान खरीद रहे हैं, अगले कुछ महीनों तक सामान खरीदने का प्रयास करेंगे, जो भी लिस्ट इसमें होगा ट्रूप्स ब्रांड पर, तो आप उसको परचेज करने का प्रयास कीजिएगा और सपोर्ट करने का प्रयास कीजिएगा। देश सेवा ऐसे भी की जाती है तो इसका लाभ लीजिएगा। चलिए, और सेना का प्रोडक्ट है तो इस पर कोई भी आपको शंका नहीं होना चाहिए। देखिए अब एक और भी नया चीज़ है, लगातार मांग उठ रही थी पुरुषों के लिए राष्ट्रीय आयोग गठित करने के लिए सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई है। महिलाओं के उत्पीड़न के लिए, महिलाओं के उत्पीड़न के लिए महिला आयोग है और होना भी चाहिए। हाल ही में दो तीन केस ऐसा आया जहां पर पुरुषों के साथ बलात्कार किया गया है, तो ध्यान रखिएगा, या घरेलू हिंसा में पुरुषों को बार बार निशाना लगाया जाता है। डॉरी एक्ट में आप लोग जानते हैं, डॉरी एक्ट में दहेज प्रताड़ना में ध्यान रखिएगा, महिलाओं के द्वारा जो भी केस किया जाता है उसका 75 से लेकर 80 परसेंट क्या होता है, केस झूठे होते हैं। और डॉरी एक्ट में क्या है कि जो प्रथम दृष्टि आपको देखने को मिलता है क्या कि जैसे ही कोई महिला डॉरी एक्ट के लिए केस दर्ज करती है तो सबसे पहले जो संबंधित का नाम दिया जाता है उसको पकड़ के नो बेल वारंट पर आपको रखा जाता है। तो ये ध्यान रखिएगा, यह बहुत ही महिला पुरुषों के अधिकारों का हनन होता है। और महिला इसमें थोड़े महिला जो जो उदंडता है बढ़ जाता है, तुरंत बार बार धमकी दी जाती है, इससे पुरुष है ना प्रताड़ित हो रहा है। तो जब हम समान समान अधिकार की बात करते हैं तो यहाँ भी ये बात होनी चाहिए राष्ट्रीय आयोग की बात। और इस पर मैंने पहले भी एक बार एक लेख लिखा था, आपको माननीय जो प्रधानमंत्री ऐप है उस पर उस पर मैंने एक लेख भी लिखा था, राष्ट्रीय आयोग जरूरी है पुलिस पुरुषों के लिए, क्योंकि जिस प्रकार सोसाइटी डेवलप हो रही है ना, आने वाले समय में पुरुष प्रताड़ना बढ़ेगी। क्यों बढ़ेगी? अब पुरुष प्रताड़ना केवल शारीरिक नहीं होगा, मानसिक प्रताड़ना आपको अवसर से देखने को मिलता है। पर महिलाओं के साथ शारीरिक प्रताड़ना की बात हो, मानसिक प्रताड़ना की बात हो या किसी प्रकार की प्रताड़ना की बात हो, वहाँ पर उसके लिए आयोग खड़ी है, उसके लिए चौबीस घंटा ये होना भी चाहिए। वैसे ही पुरुषों के लिए भी होनी चाहिए। हाल ही में आपको कुछ दिन पहले ही आपको कुछ कुछ महिला ग्रुप के द्वारा क्या किया गया, महिला ग्रुप के द्वारा कुछ लड़कियों का समूह था, एक लड़के को अपने कार में बैठा के लेके जाता है, उसके साथ ज़बरदस्ती करता है, उसका बलात्कार करता है। अब ये कहीं भी है ना, किसी भी आईपीसी के धारा में आपको परिभाषित नहीं है कि अगर पुरुष के पुरुष का बलात्कार किसी तरीके से किया जा रहा है उसको किस तरह से दंड किया दंड दिया जाएगा। तो देखिए हमारा सोसाइटी कैसे दोहरी मापदंड को लेकर चलता है। पुरुष महिला अधिकारों की बात करते हैं, पर महिला अधिकारों को जो होता है वो कभी पुरुष के लिए राष्ट्रीय आयोग की चर्चा नहीं करता है। तो ध्यान यह रखना है, ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। और ऐसे बहुत से मामले हैं जो बार बार देखने को मिला है। आप महिलाओं के द्वारा महिलाओं के द्वारा पुरुषों का शोषण करते हुए आपको पुरुष कॉलेज, महिला कॉलेजों में अगर कोई पुरुष जाता है तो उसका रैगिंग किया जाता है, ऐसे मामले बहुत से देखने को मिलते हैं। तो इसका मतलब यह बिल्कुल भी नहीं है कि महिला पुरुषों का कोई स्वाभिमान नहीं होता है। तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। ऐसे छोटे-छोटे घटना, मान लीजिए कोई महिला के साथ छेड़छाड़ होता है किसी भी प्रकार का और वो गलत साबित होता है किसी पुरुष को, एक आपको वीडियो देखने को मिला होगा, आप लोग एक वीडियो देखे होंगे, एक सोशल वीडियो बनाया गया था जिसमें किसी बस में किसी बस में एक पुरुष बैठा, पुरुष खड़ा रहता है, महिला खड़े खड़ा रहता है, तो पुरुष का हाथ उसके है ना आपको कंधे पर या तो कहिए ब्रेस्ट के पोर्शन पर चला जाता है, क्योंकि वो ड्राइवर ब्रेक बार बार लगा रहा था, जिस पर वो महिला ने उसे बहुत चमाटे से मारती है, बोलती है सारे मर्द एक ही जैसे हैं। तो ध्यान रखिएगा, उस प्रक्रिया में पब्लिक के द्वारा उसे बहुत पीटा गया, अपमानित किया गया। वो व्यक्ति विशेष इतना इतना डिप्रेशन में चला गया कि उसने क्या किया, उसने उस महिला को पकड़ के ये चीज़ें दिखाई और क्या करता है उसके बाद ये घटना इतना बढ़ जाता है कि उस महिला के पास आकर इस हद तक चला जाता है, तो महिला को आके पकड़ के लाता है, किडनैप करता है, अपने पास रखता है और गोली अपने मारता है, अपने अपने सुसाइड उसके सामने करता है और ये बताता है ऐसा तुमने क्यों किया था। तो ध्यान रखिएगा, पुरुष इस प्रकार से प्रताड़ित होता है, उसके लिए ना कोई सिस्टम सिस्टम ऐसा डेवलप है उसके लिए कोई भी परसेंट आपको सपोर्ट करेगा। अगर ऐसी कोई छेड़खानी का रिपोर्ट आएगा तो ध्यान रखिएगा, पुलिस प्रशासन हो, न्यायिक प्रशासन हो, प्रशासनिक प्रशासन कोई भी हो, वो महिला के सपोर्ट में आता है। कोई भी संस्था हो, महिला सपोर्ट में सबसे पहले आएगा। तो ध्यान रखिएगा, ऐसी घटनाओं से बचने के लिए पुरुष आयोग होना बहुत ज़रूरी है, जो लगातार मांग आ रही है। ध्यान रखिएगा, इसमें पुरुष की संख्या देखिए, आत्महत्या वाले आंकड़े देखिए, यहाँ पर देखिए, देश भर में लगभग एक लाख चौंसठ हजार तैंतीस लोगों ने आत्महत्या की है। अब रिकॉर्ड एनसीबी का रिपोर्ट है, प्रकाशित राष्ट्रीय अपराध ब्यूरो का रिपोर्ट है, इसमें आत्महत्या करने वाले विवाहित पुरुषों की संख्या इक्यासी हजार तिरसठ है। तो गौर कीजिएगा कि ये कारण क्या हो सकता है, और अट्ठासी अट्ठाईस हज़ार छः सौ अस्सी विवाहित महिलाएं हैं, तो कारण इसके क्या हो सकते हैं, ध्यान रखिए। अनुपात में अगर बात करें तो छः गुना आपको चार गुना अधिक है पुरुष की आत्महत्या। इसके कारण क्या हो सकते हैं, तो एक कारण ये भी तो हो सकता है कि पुरुष प्रताड़ना झेल रहा होगा, वो महिलाओं के द्वारा प्रताड़ना उसको किया जा रहा है घरेलू स्तर पर। अमूमन आप अपने तरीकों से भी देखिएगा व्यवहारिक स्तर पर। अब यहाँ बोला गया 2021 में लगभग तैंतीस पॉइंट टू प्रतिशत पुरुष पारिवारिक समस्याओं के कारण, चार पॉइंट एट प्रतिशत विवाह संबंधों के कारण अपना जीवन लीला समाप्त कर लिया। यह आंकड़ा कौन बोल रहा है, एनसीबी बोल रहा है, आपको राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड बोल, बोल रहा है। तो ये आंकड़े कहीं ना कहीं चिंता के विषय है। फिर भी केंद्र आ, आज तक केंद्र की सरकार या न्याय न्यायपालिका ने ऐसा कोई निर्णय नहीं लिया है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के निर्देश के अनुरोध किया जाए या इस प्रकार से चीज़ों को किया जाए कि पुरुषों के अधिकार को भी सुरक्षित किया जा सके।
तो ध्यान रखिएगा ये सब चीज़ें, और ऐसा नहीं कि ये सब चीज़ें आपके साथ मेरे साथ नहीं हो सकता, जो भी पुरुष है, या आपके भाई के साथ नहीं हो सकता, आपके पिता के साथ नहीं हो सकता। जो महिला है अगर वो ये सोचते हैं कि केवल महिलाओं का ही प्रताड़ना होता है, तो ये आप बिल्कुल मत इस भ्रम में रहिए कि आपके भाई के साथ इस प्रकार की प्रताड़ना नहीं हो सकता है, आपके पिता के साथ नहीं हो सकता, आपके पति के साथ नहीं हो सकता। ये एकदम प्रताड़ना आप ध्यान में से निकाल दीजिए। प्रताड़ना इन लोगों के साथ भी हो सकता है, भले आप ना करें, कोई और महिला कर सकती है, तो ध्यान रखिएगा। तो इस प्रकार के एकमात्र कारण ऐसी प्रताड़ना जब महिलाओं के द्वारा किया जाता है तो पुरुषों के पास एक विकल्प आपको किस रूप से देखने को मिलता है, आत्महत्या के तौर पर। इसका उदाहरण डीएम, बक्सर के डीएम की आत्महत्या के रूप में देख सकते हैं, और दो तीन डीएम है उसकी भी हत्या देख सकते हैं, आत्महत्या किया किया गया उनके द्वारा। तो ये सारे एग्जाम्पल आपको धरातल पर मिल जाएंगे, तो ये सबको ध्यान में रखना है। अब नेक्स्ट है इनका थोड़ा सा थोड़ा सा चलिए ये नहीं, अब ये देख लीजिए, भ्रष्टाचार की जांच के लिए भ्या भ्याकांत है विपक्ष। तो ध्यान रखिएगा, भ्रष्टाचार की मांग लगातार कम करने की मांग की जा रही थी कि कैसे भ्रष्टाचार कम हो शासन प्रशासन पर, उस पर जब काम किया जाता है तो क्या किया जाता है, आरोप प्रत्यारोप लगाया जाता है। अब विपक्ष क्या बोलेगा कि पक्ष वाले लोग क्या करें, सत्ता में है तो सत्ता का अभ्यास कर रहे हैं और वो बेवजह हमें परेशान करे। जो सभी पार्टियों के विपक्ष के लोगों के द्वारा लगाया जा रहा है वो अभी वर्तमान में जहाँ भी रेट पड़ रहा है आपको वहाँ देखने को मिला। पर प्रश्न यह है यह है कि साबित होगा कैसे ये जो यह राजनीतिक एजेंडे के तौर पर नहीं है, केवल कानूनी तरीके से या प्रशासनिक अपना काम कर रहा है, संस्थाएं अपनी एजेंसियां काम कर रही, तो क्या बिना जांच का यह संभव है? जाहिर है दोषी या निर्दोष साबित करने की पहली पीढ़ी सीढ़ी जांच ही होगी। अगर मान लीजिए हम किसी को मामले की, अब मान लीजिए ज़मीन के मामले में जो रोजगार की बात हुई, दी गई थी, नौकरी दी गई थी, उसका हम जांच पहले करेंगे तो ही ना पता चलेगा क्या वो सही है क्या गलत है। केवल इस आधार पर ही हम इसे छोड़ दें कि नहीं वो कोई एक राजनीतिक पार्टी का प्रबुद्ध व्यक्ति है। और मैं पहले से भी बोलता हूँ, मैं रहूँ या आप रहे, कोई भी रहे, अगर वो गलत किया है, नियमों का उल्लंघन किया है, तो उसको आपको कटघरे में लाइए, वो राष्ट्रपति हो, प्रधानमंत्री या कोई और व्यक्ति विशेष क्यों नहीं हो। इससे क्या लोकतांत्रिक मान्यताएं मजबूत होती है। अब स्वाभाविक है, अब पूरे विपक्ष खेमे में खलबली उठेगा ही, क्योंकि प्रधानमंत्री लोकसभा में कहा था जो विपक्षी एकता नहीं करा सके वह ईडी ने करा दिया कि विपक्ष ने उनकी बातों को सच साबित होते देख रहा है कि कैसे उनको भ्रष्टाचार के मामले में बार बार पकड़े जा रहे हैं। तो राजनीतिक दलों में एक असंतोष समझौता था कि एक दूसरे के भ्रष्टाचार को अनदेखी करेंगे लोग, इसका लाभ उठाते थे, भ्रष्टाचार के ऐसे मामले नहीं होते थे।
तो ध्यान रखिए, विपक्ष के पास अपने बचाव के दो हथियार हैं, जिसमें एक क्या करे वो मोदी को केंद्रीय जांच एजेंसी की राजनीतिक दुरुपयोग कर रही है और दूसरा केवल विपक्ष के नेताओं के खिलाफ भ्रष्टाचार की जांच हो रही है। आपको यही दो प्रश्न बार बार देखने को मिलता होगा जब भी रेट पड़ता है ईडी का, सीबीआई का, सीबीसी का, तो ध्यान रखिएगा ऐसे ही मामले आपको सुनने को मिलते होंगे। पर यहाँ इसका यह मतलब नहीं कि राजनीतिक बदले कार्रवाई है, जहाँ तक पहले प्रश्न का सवाल है तो जांच एजेंसी दुरुपयोग या उपयोग तो उपयोग तो अदालत में साबित होगा कि वो दुरुपयोग कर रहा है कि उपयोग हो रहा है, यह यह नेताओं के बयानबाजी से साबित तो नहीं होगा। अब दूसरे प्रश्न पर क्या विपक्ष यह भी बोल सकता है कि अब मतलब यह है कि विपक्ष का सारा आरोप पक्षपात है, तो क्या इसका मतलब क्या इसका मतलब यह समझा जाए कि सत्तारूढ़ दल नेताओं के ही जांच हो तो एजेंसियां दुरुपयोग का आरोप लगा वापस लेगी। तो ध्यान रखिएगा, मैंने कुछ दिन पहले आप लोग जब इस पर मामले में बातें करा था तो मैंने विपक्षी दलों की पार्टियों की राज्यों के स्तर पर जो सरकारें हैं उसके संदर्भ में बात की थी। तो वहाँ पर मैंने बोले तो वहाँ पर आपको क्या करना है, आपका सत्ता है तो आप भी तो जो आरोप प्रत्यारोप है जांच करवा सकते, पैसे जांच ऐसे मामले नहीं देखने को मिलते, ऐसा मौन क्यों रहते हैं? आप राजस्थान में करवा के देख लीजिए, आप छत्तीसगढ़ में दिखा, पश्चिम बंगाल में करा के देख लीजिए, कर्नाटका क्षेत्र में जाके करवा लीजिए, साउथ के क्षेत्र में जो आपको पार्टियां केरल में, तो आप करवा तो सकते हैं, पर क्यों नहीं करवाते? तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, देखिए एक दर्जन राज्यों में गैर भाजपा दलों की सरकार है, उन्हें भाजपा नेताओं के भ्रष्टाचार की जांच किसने रोका है? सब पर, सब प्रसंग की सरकारें रही है तो किसी भी भाजपा नेता के भ्रष्टाचार की जांच क्यों नहीं है? अब बिहार के हम उदाहरण लें तो बिहार में जदयू और राजद की सरकार, गठबंधन की सरकार, आप भी जांच करवाइए, भाजपा के जो नेता हैं उनकी जांच करवा के देख लीजिए, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। पर जिसके चोर जिसके चोर के दाढ़ी में तिनका वाला हिसाब है वही वाला यहाँ पर, क्योंकि पहले भ्रष्टाचारियों का यह गुट चलता था, पहले राजनीति का अपराधीकरण हुआ, क्यों कौन नहीं जानता? एडीआर रिपोर्ट कौन नहीं पढ़ा है? एडीआर रिपोर्ट क्या नहीं पढ़ा? और मैं एक हाल ही में आपको ट्वीट किया हूँ, आपको इनको माननीय उप मुख्यमंत्री है जो बिहार के, सभी चीज़ को साइड में रखिए, सभी तथ्यों को साइड में रखिए और सब तथ्यों और नैतिकता के आधार पर वह स्वयं आकलन कीजिए, क्या आपका जो परिवार है, क्या आपका परिवार क्या इस प्रकार की घटनाओं में, इस प्रकार के संलिप्तता में शामिल नहीं था। तो आकलन आपका जो वेतन है, वेतन और मासिक भत्ता जो है उसका आकलन कर लीजिए, जो अब तक आपके परिवार को प्राप्त हुआ है, जो भी मुख्यमंत्री के तौर पर प्राप्त हुआ है, जो भी नेता पक्ष के तौर पर प्राप्त हुआ है, आप जब से राजनीति में आए तब से आकलन कीजिए वर्तमान 2023 तक, उसका जो मूल्य होगा आपके वर्तमान संपूर्ण मूल्य के बराबर है तो आकलन कीजिए, अगर नहीं है तो फिर बहुत से प्रश्न खड़े किए जा जाएंगे। और ये सभी नेताओं के साथ है, ऐसा नहीं कि केवल इनके साथ ही। अब पीएम को भी लीजिए, पीएम के साथ भी आप ऐसे कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि केवल पीएम है तो उनको इस तरीके से क्लीन चिट दी जा सकती है। तो ध्यान रखिएगा, यह तभी तक सभी संभव होगा हम भ्रष्टाचार का जो भ्रष्टाचार मुक्त प्रशासन की बात करते हैं ना, यह तभी होगा जब नैतिकता के आधार पर चीज़ों को देखने का प्रयास किया जाएगा। पूरा सिस्टम ही अगर मान लीजिए हम आरोप प्रत्यारोप पर करेंगे तो कैसे लोकतांत्रिक मान्यताएं मजबूत होगी, या स्वयं भी प्रश्न खड़ा किया जा सकता है ना। अब ध्यान रखिएगा, यहाँ पर भ्रष्ट नेताओं के खिलाफ किसी ने किसी ने तो जांच शुरू की है, इस बात को लेकर सब सब मिले हुए। हालांकि ध्यान रखिएगा, भ्रष्टाचारियों में कानून का डर है। पिछले नौ साल में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर बहुत हद तक कम किया गया है, ध्यान रखिए कम किया गया है, पर गुंजाइश खत्म नहीं हुई। जिसने न खाने और न खाने देने का वास्तविक प्रण लिया उसने ये काम किया तो क्या हुआ, एक सौ एक सरकार तो नौ, एक ऐसा बार उदाहरण पेश हुआ है जब एक सरकार नौ साल तक लगातार सत्ता में है, उसमें भ्रष्ट आरोप नहीं लगे। यह काफ़ी हद तक सही भी है, आप भी महसूस करते होंगे। भले हम सभी का आकलन नहीं कर सकते, जो पीएम का जो कैंडिडेट हमारा जो पीएम वर्तमान में पीएम है, उन पर अभी तक भी इस प्रकार के भ्रष्टाचार के कोई आरोप तय नहीं कर सका। आप कुछ तो सबूत ला के दीजिए। व्यक्ति अगर सही होगा, व्यक्ति वस्तुनिष्ठ रूप से काम करता होगा, साथ ही व्यक्ति व्यक्ति और व्यक्ति जो अपने दायित्व का निर्वहन कर रहा है, सीएम के तौर पर भी उनका कभी भ्रष्टाचार के भ्रष्टाचार के आरोप नहीं लगे हैं। तो ध्यान रखिएगा, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है जब भी हम भ्रष्टाचार मुक्त प्रशासन की बात करते हैं, इसे कवर करना होगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट हम बात करेंगे अमेरिकी बैंकों को ध्वस्त होने का असर असर क्या होगा। तो कल भी मैंने चर्चा किया था, तो दिसंबर 2022 में सिलिकॉन वैली आठ बड़े व्यावसायिक प्रतिष्ठानों की संपत्ति लगभग 208 अरब बिलियन अनुमानित है। उसमें कई औद्योगिक प्रतिष्ठान भारतीय शीर्ष पदों पर शामिल है। तो स्टार्टअप के क्षेत्र में अगर ध्यान दिया जाए, बात किया जाए, तो बहुत से भारतीय स्थान क्या है, महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। जो चालीस प्रतिशत स्टार्टअप भारतीय मूल के अमेरिकी नागरिकों या भारत के उद्यमियों द्वारा लगाए जाते हैं। तो दो हज़ार तेईस प्रतिशत जो तेईस प्रतिशत ई कॉमर्स की कंपनियां भारतीयों के हाथ में। तो ये सब आंकड़े आपको याद रखने। और सोलहवां अमेरिका का सोलहवां सबसे बड़ा bank S B I Silicon Valley bank जो था, ग्राहकों को जमा राशि वापस करने में असफल होने के कारण वो 10 मार्च को बंद हो गया। अप्रवासी कंपनियों और नागरिकों के लिए क्या था, यह बैंक लोकप्रिय था क्योंकि अमेरिका और बड़े बैंकों में अपेक्षा इसमें खाता खोलना आसान था, इसलिए यह ज़्यादा चर्चा में रहा था। जो लोग इस पर ज़्यादा पैसे इन्वेस्ट करते थे, लोग लगाते थे, इनको जमा पूंजी करते थे। तो ध्यान रखिएगा, अब यहाँ पर 2008 में लेहमन जो ब्रदर्स बैंक था वो दिवालिया हुआ था। उसके बाद क्या विश्व की अर्थव्यवस्था हिल गई थी। इसको 2008 का मामला कौन नहीं जानता, पूरा विश्व की पटरी उतार दिया था, ये ट्रेन ट्रेन की पट ट्रेन को पटरी से उतार दिया था, पूरा विश्व प्रभावित हुआ था। दूसरा सबसे बड़ा बैंक संकट है जो वैश्विक स्तर पर वित्तीय स्थिरता को करा सकता है, किंतु अमेरिकी सरकार फेडरल डिपॉजिट इंश्योरेंस जो कंपनी है उसके द्वारा उठाए कदमों से स्थिति नियंत्रण आने की उम्मीद है। क्यों वो क्योंकि वो पैसे रिवाइज करेगा। बात यहाँ किया था। तो समान तौर पर बैंकों में निवेश पोर्टफोलियो तीन प्रकार के होते हैं, इसे आप लोग को याद रखना है। यही आपको बताएगा कि भारत में इस प्रकार के दिवालिया इस स्तर का बैंक क्यों नहीं होता और अमेरिकी जैसे देशों में क्यों हो जाता है।
तो तीन प्रकार के होते हैं। तो एच टी एम याद रखिए, हेल्ड टू मैच्योरिटी, जहां पर प्रतिभूतियों को परिपक्वता अवधि पर रखी जाती है। दूसरा आपको दूसरा ए एफ एस याद रखिएगा, अनअवेलेबल फॉर सेल, यानी वे प्रतिभूतियां जो बिक्री के लिए होती है। तीसरा H F T held for held for tracking, अर्थात यानी प्रतिभूतियां वे प्रतिभूतियां जो व्यावसायिक लेन देन के लिए काम में आती है। तो ये तीन आपको प्रतिभूतियों का आधार आता है जिस पर हम लेन देन या खरीद बिक्री कर सकते हैं। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, जो केंद्रीय बैंक है, बैंकिंग व्यवस्था में जो केंद्रीय बैंक होता है, नियंत्रण ढीला होता है अमेरिका में, तो उसके लिए क्या करता है बैंक एच टी एम के वो लाभ कमाने के लिए परिपक्वता से पहले, ध्यान रखिएगा एच टी एम जो हेल्ड टू मैच्योरिटी है, मैच्योरिटी मान लीजिए या कोई प्रतिभूति है जो 2020 में खरीदा गया, ठीक है ना, उसकी मैच्योरिटी 2025 में होने वाली है, मान के चलिए 25 में पूरी हो गई, पर वो कंपनी लाभ कमाने के लिए क्या करता है 2022 में बेच देता है, तो रिस्क कवर बढ़ जाता है। तो ध्यान रखिएगा इसी आधार पर अमेरिकी बैंक क्या करता है, परिपक्वता पहले होने से पहले इस्तेमाल करने का प्रयास करते हैं। खाता धारकों को अल्पकालीन जमा को दीर्घकालिक निवेश और कर्ज लेने में लगा देते हैं, अर्थात खाता धारक मान लीजिए अल्पकालीन के लिए कुछ प्रतिभूतियां लगाता है तो उसे क्या करता है, उस प्रतिभूति को दीर्घकालिक के लिए कर्ज में कन्वर्ट कर देता है। तो ये सब क्या करता है, इसी आधार पर बैंक में थोड़ा सा अनियमितता बढ़ जाता है, जिसके आधार पर बैंक में थोड़ा सा खाता का लेन देन डैमेज हो जाता है। अब राष्ट्रपति ने कहा है कि अमेरिकी राष्ट्रपति की बात हो रही है कि कार्रवाई की जाएगी, किसी किसी को बख्शा नहीं जाएगा, और जो फेडरल डिपॉजिट इंश्योरेंस है वो उसके द्वारा भुगतान कर दिया जाएगा 2.5 लाख प्रतिधारक के हिसाब से। अब भारतीय भारत में आरबीआई के सख्त नीति के कारण बैंक फेल होने का आशंका कम है, किंतु वित्त बाजार भावनाओं पर चलता है, मात्र रेगुलेशन पर नहीं। इसलिए ध्यान रखिएगा, सावधानी आवश्यक है। यहाँ बीमा केवल 5 लाख रुपए तक जमा राशि ही करा सकते हैं। ध्यान रखिएगा, आपके 10 लाख हो, 20 लाख बैंक में 50 लाख रखे हो, अगर बैंक डूबेगा तो केवल बीमा कंपनी क्या करेगी, 5 लाख रुपया ही देगी। तो ध्यान रखिएगा, डिपॉजिटरी बैंक में आपको क्या करना है, जो हम लोग आम आदमी लोग हैं क्या करेंगे, 5 लाख से कम रखें, क्लियर ना। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, भारतीय रिजर्व बैंक ये हेल्ड टू मैच्योरिटी की सीमा निर्धारित करता है, और जिस कारण क्या है कि जो भी बैंक अधिक सुरक्षित है, जबकि अमेरिका बैंक ऐसा कोई प्रतिबंध नहीं लगाता। जो भी हेल्ड टू मैच्योरिटी का है ना, उसके लिए सीमा निर्धारित है, उससे पहले आप नहीं बेच सकते। मान लीजिए 2022 में मैच्योरिटी ले रहा है, यानी कोई ले रहा है प्रतिभूति, और 2025 में इसकी पूर्ति होने वाली, तो कहने का मतलब आरबीआई क्या बोलेगा, 2024 को किसी भी हालत में इसको नहीं बेचा जा सकता है। तो 2024 तक यह स्टेटिक्स रहेगा, इसमें कोई बदलाव नहीं होगा इसके नीतियों में, पर एक साल के लिए स्टैंडिंग बॉन्ड के साथ इसे रखा जाता है, उसका बाजारीय लाभ लिया जा सके। तो इसलिए हम लोग हेल्ड टू मैच्योरिटी की सीमा निर्धारित करने के कारण हम लोग कम प्रभाव हमारे बैंक प्रबंधन पर पड़ता है और लाभ भी अधिक उपयोगी हो जाता है। अब ध्यान रखिएगा, यहाँ पर और भी बातें की गई है, ये आपको अमेरिकी बैंक के प्रभाव में। अब वैश्विक स्तर पर भुगतान का माध्यम बनता रुपया, इसे भी याद रखिएगा। हाल ही में आपको वैश्विक समझौते किए गए हैं। 22 जुलाई में भारतीय रुपये विदेशी व्यापार भुगतान के माध्यम से स्वीकृता दी स्वीकृति दी गई थी और जुलाई में मैंने इसे कवर भी किया था इस न्यूज़ को, तो ध्यान रखिएगा। यहाँ पर बातें ये हो रही है कि हम लोग विदेशी जो आयात निर्यात कर रहे हैं वो किस मूल्य पर करेंगे, डॉलर के ना करके भारतीय रुपया के आधार पर। और रूसी जो मान लीजिए जिस देश के साथ समझौता करेंगे आपसी मुद्राओं के आधार पर, उसके लिए बहुत से समझौते किए गए देशों के साथ। लगभग चौंतीस जो देश ऐसे हैं जो भारत के साथ क्या है इस प्रकार से समझौते करने के लिए इच्छुक है, इसे आप लोग को ध्यान रखना है। चौंसठ अन्य देशों भी शामिल है, जैसे जर्मनी, इटली भी विकसित देश भी शामिल है कि भारतीय मुद्राओं के रूप में हम लोग काम करेंगे आगे आने वाले समय में। भारत उनकी चर्चा चल रही है, जिसमें कुछ देश जैसे रूस, मॉरिशस, मलेशिया, सिंगापुर, आपको म्यांमार, इजराइल आदि देश के साथ ये चलेगा। जब ये हो जाएगा तो क्या होगा, हमें आयात निर्यात करने में थोड़ा सा हम लोग अपने मुद्राओं पर ज़्यादा निर्भर होंगे, डॉलर पर नहीं होंगे। और डॉलर हमेशा दुख देता है क्योंकि वह हमेशा मजबूती के साथ चीज़ों को कवर करता है, तो ध्यान रखिएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो एनालिसिस करेंगे कल, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।